मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य के पार्ट तीन, किरमिच की गेंद पढ़ेंगे। इसे लिखा है शांता कुमारी जैन जी ने, है ना? अब आपका देखो यहाँ से हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। गर्मी की छुट्टियाँ थी। दोपहर के समय दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में गिरी। जैसे गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ती है ना, आप लोगों की भी पड़ी थी ना, वैसे ही दिनेश की क्या पड़ी थी, गर्मी की छुट्टियाँ पड़ी थी और वो घर में बैठ के आराम से अंदर कहानी पढ़ रहा था। लेकिन थोड़ी देर में क्या हुआ है ना, पेड़ के पत्तों को हिलती हुई कोई वस्तु उसके पीछे, घर के पीछे वाले भाग में बगीचे में गिरी। दिनेश आवाज़ से पहचान गया कि वह वस्तु क्या हो सकती है। वह एकदम से उठकर बरामदे की चिक सरकाकर बगीचे की ओर भागा और जैसे ही उसे लगा कि कोई चीज़ गिरी है तो अपने बरामदे की चिक को सरका कर, चिक मीन्स जो होती है ना बांस की पतली पतली डंडियों से बना हुआ, तिलियों से बना हुआ पर्दा होता है ना, उसे खिसका कर वो कहाँ अपने बगीचे की ओर भागा। अरे अरे बेटा कहाँ जा रहा है, बाहर लू चल रही है। दिनेश की माँ मशीन चलाते चलाते एकदम ज़ोर से बोली, है ना। जैसे दिनेश भागा तो उसकी मम्मी ने कहा कि बेटा आप कहाँ जा रहे हो, बाहर लू चल रही है। लू मीन्स जो गर्म हवाएँ चलती है ना गर्मियों में, वही। तो उसने कहा कि बहुत तेज़ वो चल रही है, लू चल रही है, आप बाहर कहाँ जा रहे हो गर्मियों में, आपकी मम्मी भी मना करती है ना बाहर खेलने के लिए, वही। तो दिनेश की माँ ने मशीन चलाते चलाते एकदम ज़ोर से बोली, मशीन कौन सी, जो कपड़े सिलने की मशीन होती है, उसे चलाते हुए बोली, है ना। परंतु दिनेश रुका नहीं, उसने पैरों में चप्पल भी नहीं पहनी, है ना। उसकी मम्मी का अपनी मम्मी का कहना नहीं माना और वो बिना अपनी मम्मी की बात को अनसुना कर कर वहाँ से बाहर आ गया। उसने चप्पल भी नहीं पहनी थी और जून का महीना था, जून के महीने में गर्मी पड़ती है, है ना। धरती तवे की तरह तप रही थी और धरती इतनी गर्म हो रखी थी जैसे तवे तवा गर्म होता है ना, वैसे ही। पर दिनेश को पैरों के जलने की भी चिंता नहीं थी, मतलब इतना उससे वो कि मेरे पैर जल रहे हैं, उसे कोई होश नहीं था। वो फटाफट से बगीचे की ओर भागा, जहाँ पर वो कुछ वस्तु गिरी थी ना, वहीं वहाँ वहाँ वह जहाँ से आवाज़ आई थी उसी ओर भाग चला, मतलब जिस तरह से आवाज़ आई थी उसी तरफ को वो भाग चला। सामने की क्यारी में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे थे। उसकी मम्मी ने अपनी जो छोटे छोटे क्यारियाँ बना रखी थी उसमें भिंडियों के बड़े बड़े पौधे उग रखे थे। एक और सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। सीताफल मीन्स कद्दू की बे, बेल जो है फैली हुई थी। क्यारियों के चारों ओर हरे हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे और उसके जो किनारे किनारे उसकी मम्मी ने क्या लगा रखे थे, केले के पेड़ लगा रखे थे। दिनेश ने जल्दी जल्दी भिंडियों के पौधे को उलटना पलटना आरंभ किया, है ना। उसने क्या करा, जल्दी जल्दी से जो भिंडियों के पेड़ उन्होंने मम्मी ने बो रखे थे क्यारियों में, उनको उधर से उधर पलट उलटना पलटना आरंभ मतलब शुरू किया।
जब वह, जब वहाँ कुछ नहीं मिला तो उसने सारी सीताफल की बेल छान मारी और फिर उसने क्या करा, जो कद्दू की बेल थी उसको छान मारा। उसको जब वहाँ नहीं मिला उसको भिंडियों में, फिर उसने सीताफल की जो बेल फैली हुई थी उसको छान मारी। बराबर में ही घूस ने गड्ढे बना रखे थे। घूस में जो चूहा होता है ना बड़ा, उसे जगह जगह गड्ढे बना रखे थे। ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह उधर गई तो उसने देखा कि गड्ढे के ऊपर ही एक बिल्कुल नई चमचमाती किरमिच की गेंद पड़ी है है ना। और जब उसने ढूंढते ढूंढते क्या उस गड्ढे के पास पहुंचा, उन गड्ढों के ऊपर उसे क्या मिली, एक बिल्कुल नई चमचमाती हुई किरमिच की गेंद। किरमिच की गेंद मीन्स या तो चमड़े की या मोटे कपड़े की बनी हुई गेंद पड़ी हुई थी, चम चमचमाती हुई। दिनेश ने हाथ बढ़ाकर गेंद को उठा लिया और दिनेश ने फटाफट से उस गेंद को उठा ली। लगता था जैसे किसी ने उसे आज ही बाजार से खरीदा है और वह इतनी चमचमा रही थी, बिल्कुल नई थी, उसे लगता था कि किसी ने आज ही उसे बाजार से खरीदा है। उसने उसे उलट पलट कर देखा परंतु कुछ भी समझ नहीं आया। उसने उसको देखा कि किसकी है क्या है, उलट पलट के देखा, उसे कुछ भी समझ में नहीं आया। नज़र उठाकर उसने पास की तीन मंजिली इमारत की ओर देखा कि हो सकता है कि किसी बच्चे ने इसे ऊपर से फेंका हो, परंतु उस इमारत के इस ओर खुलने वाले सभी दरवाजे और खिड़कियां बंद थे। छत की मुंडेर से लेकर नीचे तक तेज़ धूप चिलचिला रही थी। और उसने जब नज़र उठा के देखा तो उनके बगल में तीन मंजिल, तीन मंजिल मतलब तीन मंजिल वाली इमारत थी। और उसने सोचा कि क्या पता किसी बच्चे ने उस इमारत से फेंका होगा। लेकिन जब उसने क्या होगा इधर उधर देखा तो इमारत की जो उस तरफ खुलने वाले खिड़की दरवाजे थे वो तो सब बंद थे, है ना। छत की मुंडेर से लेकर नीचे तक उसने धूप चिलचिला रही थी, वहाँ पे कोई नहीं था, बिल्कुल सुनसान था, है ना। और तो वहाँ पे कोई भी नहीं था। फिर कौन खरीद कौन खरीद सकता है नई गेंद? फिर उसने सोचा कि भाई कौन खरीद के लाया होगा इस गेंद को। दिनेश ने सुधीर, अनिल, अरविंद, आनंद, दीपक सभी के नाम मन में दोहराए और उसके जितने दोस्त थे, उसके अड़ोस पड़ोस में जो लोग बच्चे रहते थे, उन सबके नाम मन में दोहराए। यदि गेंद खरीदी भी है तो इस दोपहरी में इसे नीचे कौन फेंकेगा? उसने सोचा कि भाई जब खरीदी है तो इतनी नई गेंद तो वो नीचे क्यों फेंकेगा? हो ना हो या गेंद बाहर से ही आई है। फिर उसने मन में सोचा यदि कोई खरीद के लाएगा तो वो अपनी गेंद क्यों फेंकेगा? तो उसने मन में सोचा कि गेंद किसी बाहर से ही यहाँ पर हमारे बगीचे में गिरी होगी। उसने सड़क पर बने गोल चक्कर के बगीचे की ओर बगीचे की ओर देखा, परंतु वहाँ पर केवल दो चार गायें ही दिखाई दे रही थी। और सड़क पर बनता है ना गोल चक्कर जो बना होता है है ना, उसकी तरफ देखा, उसका बगीचे की ओर देखा, परंतु वहाँ क्या था, कोई भी मनुष्य नहीं था, केवल दो चार गायें ही दिखाई दे रही थी।
जो पेड़ों के नीचे सुस्ता रही थी। इतनी तेज़ धूप पड़ रही थी जो पेड़ों की छाया में वो आराम कर रही थी। उसे ध्यान आया कि जाने कितनी बार अपने मोहल्ले के बच, के बच्चों की गेंद क्रिकेट खेलते हुए दूर चली गई और फिर कभी नहीं मिली। तो उसे ध्यान आया कि जब पड़ोस के जो बच्चे हैं, जब क्रिकेट खेलते थे तो वो उनकी गेंद दूर चली जाती थी, लेकिन वो फिर कभी नहीं मिलती थी। एक बार तो एक गेंद एक चलते हुए ट्रक में जा पड़ी थी। उसे याद आया कि एक बार एक ट्रक सड़क से गुजर रहा था और वो गेंद उछल कर उस ट्रक में गिर गई थी। तभी भीतर से माँ की आवाज़ आई, अरे दिनेश, तू तू सुनेगा नहीं, सब अपने अपने घरों में सो रहे हैं और तू धूप में घूम रहा है। तभी उसकी मम्मी ने अंदर से आवाज़ लगाई कि आप दिनेश आप अंदर आओ, है ना, तुम सुन नहीं रहे हो, मैंने क्या बोला, सब अपने घरों में सो रहे हैं और इतनी धूप में तुम बाहर घूम रहे हो। दिनेश को, दिनेश गेंद को हाथ में लिए हुए भीतर आया। ठंडे फर्श पर बिछी चटाई पर वह लेट गया और सोचने लगा, भले ही यह गेंद मोहल्ले में से किसी की ना हो, परंतु ईमानदारी इसी में है कि एक बार सबसे पूछ लिया जाए, है ना। फिर वो अपने घर के अंदर आया, घर में मम्मी ने फर्श पे चटाई बिछाई थी, उस पर लेट गया और लेटते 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 सोचने लगा कि भले ही यह गेंद मोहल्ले में किसी न किसी की ना हो, परंतु एक बार ईमानदारी से बनता है कि मैं सबसे एक बार पूछ लूँ कि किसकी गेंद है। गर्मी की छुट्टियाँ थी, बच्चों ने खेलने की सुविधा को ध्यान में रखते हुए एक क्लब बनाया हुआ था, है ना। क्लब मीन्स कि अपने एक दल बनाया हुआ था उन लोगों ने कि वो क्या करते थे कि उसमें अपने गर्मियों की छुट्टियों के लिए एक पूरा ग्रुप बनाया हुआ था और उस ग्रुप में, उस क्लब में सभी बच्चों के लिए बल्ले थे। मतलब उन्होंने अपने क्लब में पैसे इकट्ठा करके बस सभी बच्चों के लिए बल्ले ले रखे थे और गेंद ले रखी थी। खरीदने के लिए वे आपस में क्लब का चंदा देकर पैसे इकट्ठा करते थे। मतलब वो क्लब में क्या करते थे, बल्ले और गेंद को खरीदने के लिए आपस में पैसा इकट्ठा करके सामान लेकर आते थे। शाम को सारे बच्चे इकट्ठा हुए। दिनेश ने सभी से पूछ से पूछा, मुझे एक गेंद मिली है, अगर तुम में से किसी की गेंद खो गई हो तो वह गेंद की पहचान बताकर मुझसे वो गेंद ले ले, है ना। तो शाम को जब वो अपने खेलने बच्चों के साथ खेलने के लिए गया तो दिनेश ने सभी से पूछा कि मुझे गेंद मिली है, है ना, यदि तुम्हें तुम्हारी किसी की होगी तो खो गई है तो मुझसे उस गेंद की पहचान बताकर मुझसे वो गेंद ले सकता है। तभी अनिल बोला, गेंद तो मेरी खो गई है। फिर तो जैसे ही उसने कहा दिनेश ने कि भाई किसी की गेंद खो गई है तो मुझे बता दो, मुझे गेंद मिली है। तभी किसने बोला, अनिल ने बोला कि गेंद तो मेरी खो गई है। कब खोई थी तेरी गेंद? फिर दिनेश ने बोला कि कब खोई थी आपकी गेंद? यही कोई चार महीने पहले।
तो वह गेंद तेरी नहीं है, दिनेश ने कहा। उसने क्यों कहा कि उसने कहा कि मेरी गेंद चार महीने पहले खोई थी तो दिनेश ने ऐसे क्यों कहा कि वो गेंद तेरी नहीं है है ना? क्योंकि वो गेंद कैसी थी? बिल्कुल नहीं चमचमाती हुई थी। यदि खोई होती बहुत पहले तो उसमें धूल मिट्टी तो जमा होती तो उसने कहा कि ये गेंद आपकी नहीं है। फिर वह मेरी होगी। सुधीर ने तुरंत उस पर अपना अधिकार जमाते हुए कहा। फिर जब उसने कहा कि वो गेंद तुम्हारी नहीं हो सकती तो फिर एकदम से सुधीर बोला कि वो गेंद क्या हो सकती है कि मेरी है, पक्का मेरी है। वह कैसे? दिनेश ने पूछा। तू मुझे गेंद दिखा दे, मैं अपनी निशानी बता दूँगा। उसने कहा कि आप पहले मुझे गेंद दिखाओ तो मैं अपनी निशानी बता दूँगा। वाह, यह कैसे हो सकता है? उसने कहा, वाह, ये कैसे हो सकता है? दिनेश बोला, गेंद देखकर निशानी बताना कौन सा कठिन है, बिना देखे बता तब जानूं। फिर उसने कहा कि ये ये कैसे हो सकता है कि मैं आपको गेंद दिखा दूँ पहले और तब तुम बोल बोलोगे कि ये मेरी गेंद है। आ, गेंद दिखाकर तो कोई भी अपनी कोई भी निशानी बता सकता है, बिना देखे बताओ तब मैं पता चले कि आपकी गेंद है या नहीं है। तभी ऊपर से दीपक उतर आया। दीपक अपना मतलब सिद्ध करने तथा अवसर पड़ने पर सभी को मित्र बना लेने में चतुर था। गेंद की बात सुनकर दीपक बोला, गेंद मेरी है, है ना। तभी ऊपर से जो दीपक उतर के आया, दीपक ने कहा कि वो आ, मतलब सिद्ध करने के लिए, मतलब किसी को भी अवसर पड़ने पर वो अपना मित्र बना लेता था और दिमाग का बहुत तेज़ था वो। तो उसने कहा कि गेंद की बात सुनकर दीपक बोला, गेंद मेरी है। कैसे तेरी है? सभी ने एक साथ पूछा। कल ही तो तू कह रहा था कि इस बार तेरे पापा तुझे गेंद लाने के लिए पैसे नहीं देंगे। तो सबने कहा कि तुमने तो कल ही बोला था कि आपके पापा आपको पैसे नहीं देंगे गेंद के लिए, तो आप कैसे कह सकते हो कि गेंद आपकी है? मेरी गेंद तो पाँच महीने पहले खोई थी, दीपक ने कहा, जब बड़े भैया की शादी हुई थी ना तब। तभी सुनील ने मेरी गेंद छत पर से नीचे फेंक दी थी, है ना। उसने कहा कि जो मेरी गेंद है वो पाँच महीने पहले खोई थी, है ना, जब बड़े भैया की शादी हुई थी। तब सुनील ने क्या करा था, मेरी छत से उस गेंद को नीचे फेंक दिया था। दिनेश अच्छी तरह जानता था कि यह गेंद दीपक की नहीं है। दीपक की गेंद पाँच महीने पहले खोई थी और यह कभी हो ही नहीं सकता कि गेंद पाँच छः महीने पड़ी रहे और उस पर मिट्टी का एक भी दाग ना लगे। और फिर दिनेश को समझ में आ गया कि भाई गेंद पाँच छः महीने पहले खो सक खोई थी तो वो इसकी कैसे हो सकती है कि वो इतनी चमचमाती हुई रह जाए, उस पर कोई धूल मिट्टी ना लगे, है ना, कोई दाग ना लगे। दीपक ने कहा, मैं कुछ नहीं जानता, गेंद मेरी है, वह मेरी है और सिर्फ मेरी है। दीपक ने अपना हक जमाते हुए कहा, मैं कुछ नहीं जानता, बस वो गेंद मेरी ही है, चाहे कुछ भी हो जाए वो सिर्फ मेरी है। अरे जा जा, बड़ा आया गेंद वाला, क्या सबूत है कि यह गेंद नीचे फेंकी थी अनिल?
ने पूछा, है ना? और उसने कहा कि अरे जा जा, बड़ा है गेंद वाला, क्या सबूत है कि यही गेंद नीचे फेंकी थी, है ना? अनिल ने उससे पूछा कि आपको क्या पता यही गेंद थी वो पक्का? दीपक ने कहा हाँ सबूत है, मुझे गेंद दिखा दो, मैं फ़ौरन बता दूँगा। उसने कहा कि वो तेज था दिमाग का, उसने कहा कि हाँ मुझे पहले गेंद दिखा दो, मैं मैं अपनी गेंद में आपको सबूत बता दूँगा कि वो मेरी है। दिनेश ने देखा कि झगड़ा बढ़ रहा है, गेंद हथियाने के लिए दीपक, सुधीर और सुनील का सहारा ले रहा है। उसने कहा कि दिनेश को समझ में आ गया कि झगड़ा बढ़ता जा रहा है है ना, और गेंद को अपना बनाने के लिए दीपक, सुधीर और सुनील का सहारा ले रहा है। वह जानता था कि यदि गेंद दीपक के पास चली गई तो ये तीनों मिलकर खेलेंगे, और उसे मालूम था कि यदि गेंद दीपक के पास चली गई तो वो तीनों मिलकर खेलेंगे और किसी को नहीं खेलने देंगे अपने साथ। अच्छा मैं अच्छा मैं गेंद ला रहा हूँ। दिनेश ने कहा ठीक है, अच्छा मैं गेंद लेकर आ रहा हूँ, परंतु जब तक पक्का सबूत नहीं मिलेगा मैं किसी को नहीं किसी को दूँगा नहीं। दिनेश ने कहा। उसने कहा अच्छा मैं गेंद लेके आ रहा हूँ, लेकिन जब तक पक्का सबूत, कोई प्रमाण नहीं मिलेगा पक्का, मैं किसी को गेंद नहीं दूँगा, दिनेश ने कहा। अब हम आगे का पार्ट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।